अब उनकी पार्टी उनको नेता मानती है निशिकांत जी, इसमें हम और आप कुछ नहीं कर सकते। अब उनकी पार्टी मानती है कि हाँ राहुल गांधी आ, आ, हमारे लीडर हैं, उनकी पार्टी ने बड़ा क्लियर कर दिया है कि मल्लिकार्जुन खड़गे जी पार्टी चलाएँगे लेकिन नेतृत्व पार्टी का करेंगे राहुल गांधी। ठीक है,
राहुल गांधी जी को कांग्रेस मानती होगी, राहुल गांधी जी को भारतीय जनता पार्टी नेता नहीं मानती है ना। राहुल गांधी जी को एक साधारण सांसद हमारी पार्टी मानती है, इसीलिए हम उनके पीछे पड़े हुए कि साधारण सांसद जो है, ये जो देश के बारे में वो अनाप शनाप बातें कर रहे हैं, देश में जो विदेशी ताकतों को लाने की बात कर रहे हैं।
ठीक है।
जब वो कांग्रेस के अध्यक्ष हुआ करते थे, आपको पता है कि उन्होंने चीन के साथ एक कांग्रेस पार्टी का एग्रीमेंट कर लिया। इस तरह के जो तत्व हैं, इस तरह की जो मानसिकता है, उसके लिए भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस के बड़े नेता होंगे। हमारे लिए वो एक हमारी तरह ही साधारण सांसद हैं और मैं साधारण सांसद होने के नाते एक साधारण सांसद से लड़ रहा हूं।
लेकिन वो तो प्रधानमंत्री से नीचे किसी की बात ही नहीं करते। 2019 तक वो बात करते थे रफाल रफाल की, तब वो कहते थे चौकीदार चोर है, और आज वो अडानी के बहाने कहते हैं मोडानी। अब वो पूछते हैं बीस हजार करोड़ रुपया किसका लगा है, ये बता दीजिए।
आप ये बताइए कि देश से उनको माफी नहीं मांगनी चाहिए। उन्होंने 2018-19 के इलेक्शन में अंबानी अंबानी कहा, कहा राफेल की डील जो है अनिल अंबानी के लिए हुई। अभी पार्लियामेंट में उस दिन भाषण देते हुए वो कहते हैं कि अब अनिल अंबानी ऑफसेट नहीं बना रहा। जब भारत सरकार ने यह कहा कि गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट हमने राफेल का समझौता किया है और उसमें कोई भी प्राइवेट पार्टी इन्वॉल्व नहीं है, तो क्या 2018-19 में वो हमारी बात मान गए? वो इसी तरह से सीबीआई दफ्तर जाने की बात करते थे, इसी तरह के जो फ्रिंज एलिमेंट थे उनके साथ खड़े हो गए थे। आज जो हम अडानी अडानी जो जो भी फोर्सेस बोल रहे हैं, जो भी नेता बोल रहे हैं, क्या 2018-19 में वो राफेल की बात नहीं बोलते थे, अनिल अंबानी की बात नहीं बोलते थे? आज पता चला कि अनिल अंबानी का राफेल से कोई लेना देना नहीं है, कहीं कोई डील नहीं हुई, कहीं कोई ऑफसेट नहीं बना रहा है। क्या उन्होंने देश से माफी मांगी? लेकिन देश उनकी बात पर कितना विश्वास करता है, ये 2019 का इलेक्शन बताया कि हमारी सीटें 274-75 थी, वो 303 पर चली गई। और आज मैं फिर सौरभ जी कह रहा हूं कि जिस तरह से वो अडानी अडानी कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी अगले चुनाव में 400 से ज्यादा सीट जीतेगी।
जी। लेकिन वो एक बात बार बार कहते हैं, कांग्रेस पार्टी भी पूछती है कि बीजेपी के लोग अडानी को डिफेंड क्यों कर रहे हैं? अडानी एक बिजनेसमैन है, बीजेपी के लोग क्यों बचाव में आ रहे हैं?
हम अडानी को अडानी को अडानी को कौन डिफेंड कर रहा है? लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि अडानी को किस आधार पर आप उनका विरोध करेंगे? मैं एक छोटा सा, मैं कोई अडानी का स्पोक्समैन नहीं हूं और मैं अडानी को डिफेंड करने के लिए नहीं आया हूं, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि यदि किसी बैंक के साथ यदि उसने पैसे देने में आनाकानी की होती, यदि कोई अकाउंट उसका एनपीए हो गया रहता या किसी तरह की सीबीआई इंक्वायरी उसके खिलाफ चल रही होती, ईडी की इंक्वायरी चल रही होती, इनकम टैक्स की इंक्वायरी चल रही होती, किसी प्रकार की कोई इंक्वायरी चल रही होती और बैंक का पैसा यदि उन्होंने नहीं लौटाया होता, तब ना आप उसके ऊपर जांच करेंगे कि नहीं हमारा एक दिन इच्छा हुआ कि मैं सौरभ जी के खिलाफ जो है कोई स्टेटमेंट दे दूं, मैं कह दूं कि निशिकांत दुबे चोर है, मैं कह दूं कि सौरभ जी चोर है, तो ऐसा ही हो जाता है दुनिया में, और कहें कि इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करो। ये तो बचपना है। मैं आपको बताऊं कि वो चार बार के सांसद हो गए, लेकिन उनको पार्लियामेंट्री एथिक्स नहीं पता, पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स नहीं पता और उनको देश के बारे में कुछ नहीं पता है। आप देखिए, उन्होंने कहा कि मैंने आतंकवादी को देखा, आतंकवादी ने आंखों ही आंखों में मुझसे बात किया। यदि आतंकवादी को देखा तो क्या एक देश के नागरिक के नाते आतंकवादी को नहीं बता देना था? एक कलावती की कहानी उन्होंने पार्लियामेंट में बताई, आज तक कलावती नहीं मिली है।
जी।
तो केवल झूठा जो है, ये कांग्रेस पार्टी का जो चरित्र है, दोहरा चरित्र है, उसमें राहुल गांधी जी जो है वो एक बच्चे की तरह हैं और इस देश को बचपने में ले जाना चाहते हैं और उसी मानसिकता का हम विरोध करते हैं।
इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।